Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे एयर कंडीशन की। देखिए गर्मियाँ यानी कि समर सीजन आपके सामने है और हिटाची एसी को समझने की कोशिश करते हैं आज की डेट में। देखिए थोड़ा टाइम पहले हमने बात करी थी वोल्टाज की, आज हिटाची के एसी को समझने की कोशिश करेंगे डिटेल में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। प्राइस एक्शन की सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए जब भी आपको टाइम मिलता है सैटरडे संडे, तो आप प्रैक्टिस जरूर करें और प्राइस एक्शन की सीरीज देखें, समझें, ढेर सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी और प्रैक्टिस से आपको वो सीखी हुई चीज़ें आपके माइंड में सेट होंगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप प्रैक्टिस करना। लर्निंग को हमेशा टॉप प्रायोरिटी देनी है, टिप्स या रिकमेंडेशन से हमेशा दूर रहना है और डिसीजन मेकिंग में स्ट्रेंथ तभी बनेगी, तभी मैं कहूँगा एकदम तुरंत आप डिसीजन ले पाओगे जब लर्निंग के ऊपर फोकस होगा, माइंड में चीज़ें सेट होंगी। आज जैसे मैंने आपको कहा कि हम बात करेंगे हिटैची की, जॉनसन कंट्रोल्स और हिटैची, ये इस शेयर इस नाम से ये है Johnson Controls and Hitachi. Johnson Controls अगर आप नहीं जानते तो बाहर की एक बहुत बड़ी कंपनी है जॉनसन कंट्रोल्स। और ये आज की डेट में अगर आप देखो हिटैची का बिजनेस देखो तो काफ़ी लॉस मैं कहूँगा इसको हो रहा है। आपको यकीन नहीं होगा लेकिन काफ़ी लॉस है। लेकिन कंपनी देखिए मात्र 3000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, 240 करोड़ का उधार है कंपनी के ऊपर। इसका मेजर है यानी कि किस चीज़ का बिजनेस करता है, जैसे एसी हो गया, रेफ्रिजरेटर्स हो गए, चिलर्स हो गए, वीआरएस सिस्टम हो गए, ये इसका मेन काम है। लेकिन मैं पिछले कुछ टाइम में देख रहा हूँ, ये शेयर की हम चर्चा क्यों कर रहे हैं उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। पिछले कुछ टाइम में प्रमोटर्स ने अपने को शेयर तो गिरवी रखे हुए हुए हैं, लेकिन कंपनी का जो बोलबाला है, जो प्रॉफिटेबिलिटी रेवेन्यू है, उसको थोड़ा झटका सा लगा है। ऐसा लगा है इसने अपने ब्रांड के ऊपर, देखिए हिटैची का एक बहुत जबरदस्त ब्रांड माना जाता है। अगर आप देखोगे तो पिछले कुछ टाइम में कंपटीशन, जैसे वोल्टाज से तगड़ा कंपटीशन आया और इस तरीके से जो कंपटीशन आया उसके बाद अब ध्यान से देखना, देखिए एसी का सबसे बड़ा जो मैं कहूँगा मार्केट जो क्वार्टर होते हैं जहाँ पे बिक्री सबसे ज़्यादा होती है, अगर आप देखो वो होते हैं एक मार्च क्वार्टर, एक जून क्वार्टर। मार्च क्वार्टर की जब भी हम बात करेंगे आपका जनवरी फरवरी मार्च, यानी कि फरवरी मार्च में जब गर्मियाँ स्टार्ट होती है तो ढेर सारे एसी बिकते हैं, वो तो हो गया मार्च क्वार्टर। फिर अप्रैल मई जून, ये दो क्वार्टर हैं जब एसी बिकते हैं। फिर जून के बाद जो आपका जुलाई अगस्त सितंबर क्वार्टर है वहाँ पे कमी आपको देखने को मिलती है और दिसंबर क्वार्टर में सबसे कम जो है सेल होती है। तो अगर मैं मार्च क्वार्टर और जून क्वार्टर को देखूँ तो आप ये देखिए मार्च क्वार्टर जून क्वार्टर, अगर आप ये नंबर्स देखोगे तो 2022 में ये सेल जबरदस्त हुई थी, जून 2022 में और मार्च 2022 दोनों क्वार्टर्स में। लेकिन उसके ठीक ऑपोजिट में अगर 2023 में देखूँ तो सेल में मुझे बहुत ही जबरदस्त गिरावट देखने को मिली। और अगर आप इवन मैं ये कहूँ ये नंबर्स बहुत ही जबरदस्त गिरावट देखने को मिली, क्या इस बार कुछ पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी?
अब इसी का ठीक अगर कुछ टाइम में बाकी दो क्वार्टर को तो मैं इग्नोर मार देता हूँ, चलिए, लेकिन आप यहाँ पे देखिए मार्च और जून क्वार्टर में 16 करोड़ का प्रॉफिट और 2 करोड़ का लॉस 2022 में। 2023 में अगर देखा जाए तो 1 करोड़ का लॉस और 41 करोड़ का लॉस, 41 करोड़ का लॉस। तो बड़े बड़े लॉसेस दिखाए इसने। क्या इस बार के मार्च क्वार्टर को कोई अलग स्ट्रैटेजी के साथ ये कंपनी आएगी कि रेवेन्यू बढ़े, सेल बढ़े? अब देखते हैं किस तरीके से आएगी। लेकिन ये एक इंपॉर्टेंट, देखिए एसी की जब भी सेल होती है वो ये दो क्वार्टर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और आप खुद लगा ही लोगे हिसाब, क्यों खरीदा गया कोई दिसंबर में, या फिर कुछ होंगे लोग खरीदते हैं लेकिन जनरली वो डिस्काउंटेड प्राइस एंड ऑल चलते हैं, बट जब ज़रूरत होती है वो इस टाइम पे ज़रूरत लोगों को लगने लग जाती है, तो मार्च के टाइम पे लोग खूब सारे एसीज की बिक्री होती है और उसके बाद जो बिक्री होती है वो अप्रैल के टाइम पे होती है। अब जरा देखते हैं इसके प्राइस सेक्शन को, कुछ समझेंगे, कुछ सीखने की कोशिश करेंगे प्राइस सेक्शन के माध्यम से। अब ये इसका वीकली चार्ट है, मैं इसके सामने सबसे पहले आपको मंथली चार्ट दिखाऊंगा। 2014 में देखिए एक बड़ी रैली आई, जब एक करेक्शन आई उसके बाद अब देखिए यहाँ पे करेक्शन किस तरीके से आती है और जब वापसी होती है 2014 के अराउंड अप्रैल में 150 के लेवल पे शेयर था, है कि नहीं? देखिए ये कंसोलिडेशन कितनी इंपॉर्टेंट है, कंसोलिडेशन है। इसीलिए हम बार बार आपको कहते हैं कि चीज़ें जब स्टार्ट हो रही होती है तो बड़ी रैली आती है। लो देखिए ये 150 के इर्द गिर्द था और सीधे गया 1500 1600, मतलब सीधे 10 गुना। और आप देखिए बिल्कुल कोई रुकावट नहीं, एक बढ़िया वॉल्यूम बना। ये देखिए फिर 2-4 महीने की शांति थी। अब ये वॉल्यूम देखिए, ये बना था दिसंबर 2013 में, दिसंबर 2013 में एक बड़ी कैंडल, बड़ा वॉल्यूम, फिर ऑलमोस्ट 4-5 महीने बिल्कुल शांति के रहे, कंसोलिडेशन के रहे, और उसके बाद जो इसने रडार जो रफ्तार पकड़ी वो 10 गुना लेके गया शेयर को। और आप ये देखिए ये जो मंथ अगर मैं लास्ट कंसोलिडेशन का देखूँ तो अप्रैल 2014, और उसके बाद अगर ये पीक का मंथ देखोगे तो 2015, मतलब एक साल लगातार ये भागता रहा। और उसके बाद कोई अब इसी तरीके से मुझे पिछले कुछ साल में कुछ वॉल्यूम गायब था, और अगर मैं वॉल्यूम की बात करूं तो मुझे अगस्त 2023 में एक ज़बरदस्त वॉल्यूम यहाँ पे देखने को मिला और ऐसा लगा कुछ इस शेयर में चल रहा है। और अगर इस शेयर के इस लो प्राइस को देखते हो जहाँ पे ये वॉल्यूम बना वो ये है जून, ये देख रहे हैं ये जोन जो है यहाँ से कुछ ऐसा लगा एक ज़बरदस्त वॉल्यूम बना, आगे कंसोलिडेशन होने के बाद अगर ये रफ्तार पकड़ता है तो फिर से, लेकिन रफ्तार पकड़ने के लिए कुछ सेल के नंबर तो दिखने चाहिए। क्या आने वाले क्वार्टर में वो नंबर्स आएंगे? क्या कुछ रणनीति चेंज होगी? अब अगस्त में ऐसा क्या हुआ कि ये ज़बरदस्त रफ्तार पकड़ा? देखिए अगस्त में इन्होंने कुछ अपने टॉप मैनेजमेंट में कुछ चेंजेस किए थे जिसकी वजह से ये रफ्तार पकड़ा। बट हम प्राइस एक्शन को देखेंगे कि रफ्तार तो पकड़ा है लेकिन उसके बाद कंसोलिडेशन है।
ये जो दो हैं अगस्त में, जो ये 2 वीक की कैंडल हम वीकली चार्ट पे आपको लेके गया हूँ वीकली में, क्योंकि हम कंप्लीटली बियरिश साइकिल में है और इस रफ्तार के बाद इस कंसोलिडेशन को समझने की कोशिश करेंगे। देखिए जब भी कभी न्यूज़ आती है, कोई चीज़ आती है, तो मैं आपको कहता हूँ कि उस न्यूज़ पे बाइंग करने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि अगर वो न्यूज़ एक्टिव होगी और कुछ काम करने वाली होगी तो कंसोलिडेशन ज़रूर आपको देखने को मिलेगा, मौका ज़रूर मिलेगा। तो जैसे ये रैली आई है, ये कंसोलिडेशन आई है, तो अगर ये न्यूज़ काम की है या फिर ये जो नए लोग अपॉइंट यहाँ पे हुए थे ये कुछ करेंगे तो ये प्राइस ब्रेक होगा, ये प्राइस ब्रेक होगा तो आपको रैली देगा। तो फिर से ये 1000 के लेवल से इन जोन तक जाने की कोशिश करेगा। 3500 के इर्द गिर्द है, देखिए है कि नहीं। बट इस जोन से ये जो कंसोलिडेशन है इससे तो बाहर निकले, और इससे जब बाहर निकलेगा फिर ये टारगेट्स आप देख सकते हो क्लियरली। इसीलिए ये स्टॉक रडार में आया है कि क्या इस बार रणनीति बदलती है हिटैची एसी की, तो चलिए देखेंगे समझेंगे। और फिलहाल ये कंसोलिडेशन के बाद मैं आपको थोड़ा डेली टाइम फ्रेम पे लेके जाऊंगा, वहां पे कुछ समझने सीखने की कोशिश करेंगे। डेली टाइम फ्रेम पे हम 200 SMA के इर्द गिर्द का प्राइस एक्शन बना रहे हैं, लेकिन बियरिश साइकिल में हम प्रवेश कर चुके हैं। तो अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हमारे लिए मैं कहूँगा कि इस बियरिश साइकिल से बुलिश साइकिल में टर्न होने का, यानी कि मैं वही कहूँगा कि 1200 के इर्द गिर्द ये शेयर हमें मिले तो एक बढ़िया पॉजिटिविटी की उम्मीद करेंगे। तो 1200 का इर्द गिर्द, और फिर क्या होगा जब ये ऊपर को आएगा तो हमारे पास ये लॉस होगा। तो जल्दबाजी की कोई ज़रूरत नहीं, ये आएगा ऊपर कंसोलिडेट करेगा तभी मौका है, नहीं तो हम इसको क्या रखेंगे साइड। तो इसने सबसे अच्छी बात, जब ये इम्बैलेंस क्रिएट हुआ था तो प्राइस को नीचे लाके बैलेंसिंग करी है, और बैलेंसिंग के साथ कुछ इंपॉर्टेंट वॉल्यूम्स मुझे देखने को मिले हैं इन प्राइस जोन्स पे, यानी कि इन प्राइस जोन्स पे 1100 के इर्द गिर्द कुछ इंपॉर्टेंट जो है वॉल्यूम्स दिख रहे हैं। तो मतलब कोई बड़ा प्लेयर यहाँ पे थोड़ा एक्टिविटी ले रहा है, उसको देखेंगे समझेंगे आने वाले टाइम पे जब ये हमारे जोन में आ जाएगा बाइंग के, जो कि 1200 1250 का ये जोन है, यहाँ पर आएगा तो थोड़ा पॉजिटिविटी। फिलहाल ये बेरिश साइकिल में है तो इंतजार अपसाइड का करेंगे, और सीजन आ ही रहा है, अगर ऊपर आएगा तो अपॉर्चुनिटी देगा, अपॉर्चुनिटी देगा तो सवार होंगे, सवार होंगे तो फिर रैली भी देगा, है कि नहीं है। तो वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, उम्मीद करता हूँ आपको कुछ समझ में जरूर आएगा। एक हिटैची के शेयर को हमने समझने की कोशिश करी, और वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, और कमेंट के थ्रू बताइए आपको कौन सी एसी की कंपनी सबसे बढ़िया लगती है। And thank you for watching the video.